Uncle, आज का विषय यह है कि अंग्रेजी के शब्द Uncle का Hindi में क्या अर्थ है। देखिए, वैसे तो आजकल Uncle ऐसा शब्द बन गया है जिसे आजकल के छोटे-छोटे बालक 20-25 साल के नौजवान व्यक्तियों के लिए भी उपयोग में ले आते हैं। भले ही उन 20-25 साल के व्यक्तियों को अपने आप को Uncle कहलाना कितना भी बुरा लगे, परंतु अंग्रेजी भाषा में अपने माता अथवा पिता के भाई एवं अपनी आंटी के पति के लिए Uncle शब्द का उपयोग किया जाता है। Uncle शब्द की यह परिभाषा इस बात को तो साफ कर देती है कि हमारी प्यारी Hindi भाषा में हमें इस एक शब्द Uncle के लिए कितने सारे विविध शब्द उपलब्ध हैं। Hindi भाषा में आप प्रत्येक रिश्ते के लिए एक अलग-अलग शब्द पाते हैं एवं अंग्रेजी भाषा में जिन्हें आप Uncle कह रहे हैं उन्हें आप रिश्ते के अनुसार Hindi भाषा में चाचा अथवा ताऊ अथवा फूफा अथवा मामा अथवा मौसा अथवा काका कह सकते हैं। यहाँ पर इस बात को भी ध्यान में रख लीजिए कि ऐसा आवश्यक नहीं है कि आप अपने रिश्ते में लगने वाले किसी पुरुष के लिए ही Uncle शब्द का उपयोग करें। आप अपने से अधिक आयु वाले किसी भी पुरुष को आदर के साथ Uncle कह सकते हैं। अब हम Uncle शब्द को वाक्य में किस प्रकार उपयोग में लाया जाता है यह भी देख लेते हैं। अंग्रेजी वाक्य है, Ajay has just received a letter from his uncle. एक बार पुनः इस वाक्य को सुन लीजिए, Ajay has just received a letter from his uncle. अंग्रेजी के इस वाक्य का Hindi में अर्थ है कि अजय ने अभी-अभी अपने काका की ओर से एक पत्र प्राप्त किया है। यहाँ पर यदि वह पत्र अजय को उनके चाचा अथवा ताऊ अथवा फूफा अथवा मामा अथवा मौसा ने भेजा हो तो वाक्य का अर्थ वैसा ही रहेगा। केवल काका के स्थान पर जिन रिश्तेदार ने अजय को पत्र भेजा है उनका रिश्ता लिखा जाएगा। अब आप अंग्रेजी के शब्द Uncle का एक वाक्य में प्रयोग कीजिए एवं उस वाक्य को मेरे साथ कमेंट सेक्शन में साझा कीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें एवं यदि आपके मन में इस विषय से संबंधित कोई प्रश्न अथवा जिज्ञासा है तो उसे भी कमेंट सेक्शन में मुझसे अवश्य पूछें।